इस वीडियो में हम बात करेंगे Bhartiya Nyaya Sanhita के सेक्शन 65 के बारे में, जो कि बात करता है punishment for rape in certain cases. Bharatiya Nyaya Sanhita का सेक्शन 63 में हमने जाना था रेप के बारे में और ये भी जाना था कि कौन सी कंडीशन होंगी जहां पर किसी महिला का रेप होना माना जाएगा। सेक्शन 63 दो तरह की कंडीशन की बात करता है। अगर कोई व्यक्ति 12 साल से कम एज की लड़की के साथ रेप करता है तो उसे कठोर कारावास दिया जाएगा, यानी कि रिगोरस पनिशमेंट दी जाएगी, जिसे बढ़ाकर 20 साल तक किया जा सकता है या फिर इसे लाइफ इम्प्रिजनमेंट में भी बदला जा सकता है, जिसका मतलब ये होगा कि वो व्यक्ति जब तक जिंदा रहेगा उसे जेल में ही अपनी सज़ा काटनी पड़ेगी, प्लस उस पर फाइन भी लगाया जाएगा। और ये जो फाइन होगा वो रेप पीड़िता के इलाज के लिए या फिर उसको पुनर्वास में हेल्प के लिए ये खर्च किया जाएगा। दूसरी कंडीशन में अगर लड़की की एज 16 साल की है, अगर उसका रेप किया जाता है तो वहाँ पर भी आरोपी को रिगोरस इम्प्रिजनमेंट दी जाएगी, कठोर कारावास, जिसे बढ़ाकर 20 साल तक किया जा सकेगा, जिसे लाइफ इम्प्रिजनमेंट में भी बदला जा सकता है, यानी कि वो जब तक जिंदा रहेगा उसे जेल की सज़ा काटनी पड़ेगी। उस पर फाइन भी लगाया जाएगा जो कि विक्टिम की हेल्प के लिए होगा या फिर उसके इलाज के लिए होगा। तो ये थी इन्फॉर्मेशन Bhartiya Nyaya Sanhita के सेक्शन 65 की। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।